हेलो फ्रेंड, मैं अर्शी गया बिहार से और आप देख रहे हैं Arshi terrace garden. So friend, देखिए हमारी छत पे अभी पोताई का काम हो रहा है, पोचाड़ा हो रहा है। तो इसीलिए मैं बहुत दिनों से मतलब कुछ दिनों से अपना वीडियो नहीं डाल रही हूँ छत का। देखिए अब हमारा छत कुछ इस तरीके से हो गया है पोचाड़ा होकर। तो इस टाइम हमारे हमारा छत पे बहुत काम है, बहुत मैं बिज़ी चल रही थी, जिसके कारण वीडियो नहीं डाल रही थी। अब देखिए सारा कंटेनर सेट की हूँ। सारा कंटेनर हटा हटा कर पेंट करवाना, पोचाड़ा करवाना बहुत टफ होता है। तो अब तो बहुत हद तक सेट कर दी हूँ, अब सिर्फ झाड़ू देना बाकी है, वो भी हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से पेंट पोचाड़ा होने के बाद हमारा छत लग रहा है। और कुछ कुछ ग्रो बैग में छींटा भी आ गया है पोचाड़ा का, तो कलर का छींटा है वो मैं साफ़ करवा लूँगी। और देखिए ये हमारा अमरूद का पौधा है जिसमें बहुत अच्छे से अमरूद लगा हुआ है। इस तरफ हमारा हल्दी है जो बहुत अच्छा चल रहा है। थोड़ा सा इस इस टाइम में मैं उतना पौधा को केयर नहीं कर पा रही थी क्योंकि छत पे बहुत ज़्यादा काम था, इधर कंटेनर करो उधर करो, तो इस बीच थोड़ा सा पौधा केयरलेस भी हुआ है। देखिए इस तरफ कुछ फ्लावर का जो भी पौधा था मैं एक तरफ कर दी हूँ गमला को। ये हमारा अमरूद जो बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी है और एवरी डे एक पीस पक ही जा रहा है। देखिए इस तरफ हमारा टोटल वेजिटेबल लगा हुआ है। तो फ्रेंड जब तक मैं अपने गार्डन को दिखा रही हूँ तब तक आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिएगा। देखिए इस तरफ मैंने बोगनविलिया को सेट कर दिया है और इसमें इस कंटेनर में मेरा टोटल पालक लगा हुआ था, पिछले बार मैंने हार्वेस्ट भी किया था। तो अभी इस पालक में जो पोताई हो रहा था उसका कलर आ गया था, तो मैं सारा पालक हटाकर फिर से बीज डाली हूँ। और इस तरफ भी मैंने फिर से बीज डाला है। इस तरफ टोटल हमारा एलोवेरा है और इस तरफ भी पालक है, इधर से भी मुझे हटाना है क्योंकि यहाँ पे धूप बहुत अच्छा नहीं आ रहा है। पालक के लिए धूप अच्छा होना चाहिए। देखने के लिए thank you, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।